हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों आज से हम लोग देखेंगे बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान का मॉडल पेपर। दोस्तों आप लोगों को जो है काफ़ी संख्या में मॉडल पेपर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी ताकि आप लोगों का जो है एक भी क्वेश्चन मेन एग्जाम में नहीं छूटे। तो इसके लिए दोस्तों आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप तक जो है आसानी से जो है वीडियो पहुँच जाए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं दोस्तों मॉडल सेट वन में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर वन से। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे कर रहा है कि मुकुलन द्वारा जनन किस में होता है। तो मुकुलन द्वारा जनन दोस्तों ईस्ट में होता है। ईस्ट जो है दोस्तों एक कोशिकीय जीव है जिसका यूज हम अल्कोहल उद्योग में करते हैं, ब्रेड को बनाने में भी करते हैं। तो उसमें जो है प्रजनन का मेथड है दोस्तों मुकुलन। तो एक, एक का जो है सही आंसर होगा ए, ईस्ट। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि मध्य चक्र यानी ओस्टक्स साइकिल पाई जाती है। तो मध्य चक्र दोस्तों एनिमल्स में पाई जाती है जिसके अंतर्गत गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली जो भी कह सकते हैं, ये सारे के सारे एनिमल आ जाता है। तो उसमें मध्य चक्र हो पाई जाती है। तो इसका सही आंसर होगा इसका डी, इनमें से सभी। एक होता है दोस्तों मिस्टर साइकिल यानी मासिक चक्र, वो जो है मेनली जो है प्राइमेट्स में पाया जाता है, जिसका एग्जाम्पल है गोरिल्ला, चिंपैंजी, मनुष्य। ठीक है, तो आप इनको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि युग्मनज क्या है। तो युग्मनज दोस्तों शुक्राणु और अंडाणु से मिलकर युग्मनज का निर्माण होता है। एक प्रकार का डिप्लॉयड स्ट्रक्चर यानी द्विगुणित होता है। तो तीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पे बी, द्विगुणित। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बीजांड विकसित होकर क्या बनाता है। तो बीजांड जो दोस्तों विकसित होकर बीज को बनाता है। तो चार का जो है सही आंसर होगा सी, बीज। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भ्रूण पोष में कितने क्रोमोजोम होते हैं। तो भ्रूण पोष में क्रोमोजोम की संख्या जो होती है वो थ्री एन होती है, जिसको हम कभी कभार ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। तो पाँच का जो है सही आंसर होगा सी, थ्री एन। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, मासिक चक्र पाया जाता है। तो मासिक चक्र दोस्तों मनुष्य की मादा में, स्तनपानी में, स्तनपायी मादा में, प्रीमेट की मादा में। तो सही आंसर होगा इसका दोस्तों प्रीमेट की मादा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि यौवनारंभ के समय प्रथम आर्तव चक्र कहलाता है। तो प्रथम आर्तव चक्र दोस्तों रजोदर्शन कहलाता है। तो सात का जो सही आंसर होगा सी, रजोदर्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कॉपर टी है। दोस्तों कॉपर टी एक प्रकार का जो है गर्भ निरोधक मेथड है। ये जो है कॉपर टी जो है वो निषेचन को रोकता है। तो आठ को जो है सही आंसर हो जाएगा ए, निषेचन।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है। तो दोस्तों जनसंख्या के अध्ययन को हम डेमोग्राफी कहते हैं। तो नाइन का जो है सही आंसर होगा डी, डेमोग्राफी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्रॉसिंग ओवर की क्रिया कब संपन्न होती है। तो क्रॉसिंग ओवर की क्रिया दोस्तों पैकेटिन सब स्टेज में संपन्न होती है। पैकेटिन है दोस्तों एक मियोसिस जो है, मियोसिस फर्स्ट का जो है एक सब स्टेज है पैकेटिन, उसमें जो है क्रॉसिंग ओवर की क्रिया संपन्न होती है। तो दस का सही आंसर होगा यहाँ पर ए, पैकेटिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक संकरण क्रॉस का फिनोटॉपिक अनुपात क्या है। तो एक संकरण क्रॉस का फिनोटॉपिक रेशियो होता है दोस्तों थ्री is to one. यहाँ पे जो है थ्री जो दर्शाता है दोस्तों ये डोमिनेंट कैरेक्टर को, और एक जो है रिसेसिव कैरेक्टर को दर्शाता है। तो ग्यारह का सही आंसर होगा बी, थ्री is to one. अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अर्जित गुणों के वंशागति का सिद्धांत किसने दिया था। तो अर्जित अर्जित गुणों की वंशागति सिद्धांत दोस्तों लैमार्क ने दिया था, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं एक्वायर्ड इनहेरिटेंस का प्रिंसिपल। तो वो लैमार्क नामक साइंटिस्ट ने दिया था। तो बारह का जो है सही आंसर होगा बी, लैमार्क। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डीएनए के कूटक्रम कहलाते हैं। तो डीएनए के कूटक्रम को दोस्तों हम एक्सॉन कहते हैं। एक्सॉन में दोस्तों इन्फॉर्मेशन रहता है प्रोटीन बनाने के, प्रोटीन बनाने का। तो प्रोटीन एंजाइम जो भी है उसको बनाने का इन्फॉर्मेशन होता है एक्सॉन में। तो तेरह का जो है सही आंसर होगा इसका एक्सॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अनुलेखन में भाग लेने वाला एंजाइम है। तो अनुलेखन में भाग लेने वाला एंजाइम है दोस्तों डीएनए पॉलीमरेज थर्ड। तो चौदह का सही आंसर होगा डी, डीएनए पॉलीमरेज थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक क्रॉस में one is to two is to one का अनुपात क्या दर्शाता है। वो दर्शाता है दोस्तों प्रभाविता का, प्रभाविता को दर्शाता है। तो पंद्रह का सही आंसर होगा ए, प्रभाविता। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि वे अंग जो उत्पत्ति में भिन्न किंतु कार्य की दृष्टि से समान होते हैं कहलाते हैं। तो वो कहलाता है दोस्तों समवृत्त अंग। तो इसका इसका एग्जाम्पल है दोस्तों, जैसे आप ले सकते हैं कि चिड़िया की पंख है और एक तितली के पंख है, दोनों का जो है पंख का उत्पत्ति दोस्तों अलग अलग है, लेकिन दोनों का कार्य जो है सेम है। दोनों जो है, दोनों का पंख जो है उड़ने में मदद करता है। तो ये एग्जाम्पल है समवृत्त समवृत्त अंग का। तो सोलह का सही आंसर होगा इसका ए, समवृत्त।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एसिटाबुलेरिया इनमें से क्या है? तो दोस्तों एसिटाबुलेरिया जो है एक प्रकार का शैवाल है, एल्गी है। तो सत्रह का जो है सही आंसर होगा ए। दोस्तों एसिटाबुलेरिया का बायोटेक्नोलॉजी में बहुत सारे यूज किया जाता है बायोटेक्नोलॉजी में। तो सत्रह का जो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा इसका शैवाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि फैलेरिया रोग का वाहक है। तो फैलेरिया को फैलाने वाला वाहक है दोस्तों मादा क्यूलेक्स मच्छर। दोस्तों ये मच्छर काफ़ी डेंजरस होता है। ये जो है फैलेरिया यानी जिसको हम कॉमन भाषा में बोलते हैं हाथी पाँव वाला रोग, तो ये इसी मच्छर के कारण फैलता है, मादा क्यूलेक्स मच्छर के कारण। तो अठारह का जो है सही आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि इनमें से कौन जीवाणु जनित रोग है? तो इनमें से कौन बैक्टीरिया द्वारा रोग है दोस्तों? तो कुष्ठ रोग, क्षय रोग, हैजा। दोस्तों ये सभी जो है बैक्टीरिया के द्वारा होने वाला रोग है। तो उन्नीस का जो है सही आंसर होगा डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में हरित क्रांति के लिए विकसित की गई जाया और रत्ना किसमें है? तो दोस्तों जाया और रत्ना जो रत्ना जो है एक चावल की वैरायटी है दोस्तों। ये काफ़ी उपजाऊ भी होता है और इसमें जो है न्यूट्रिएंट यानी पोषक तत्व भी काफ़ी मात्रा में पाया जाता है दोस्तों। ठीक है, तो आप ये याद रखिएगा ये चावल की वैरायटी है। तो बीस का सही आंसर होगा ए, चावल की। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन केंट फिश है? तो केंट फिश दोस्तों वेलगा अटू जो है एक प्रकार का जो है केंट फिश है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्लोरेला, क्लोरेला निम्न में से क्या है? तो क्लोरेला एक प्रकार का सेला सवाल है, एल्गी है दोस्तों। ये भी सिंगल सेल होता है, एक काफ़ी रिच होता है प्रोटीन में, यानी प्रोटीन जो है इसमें काफ़ी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये जो है दोस्तों अंतरिक्ष यात्री द्वारा भी यूज किया जाता है इसका प्रोटीन को भरपाई करने के लिए। तो बारह का जो है सही आंसर होगा इसका बी, शैवाल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि शराब में, शराब उद्योग में किस सूक्ष्म जीव का उपयोग होता है? तो शराब में दोस्तों हम यूज करते हैं ईस्ट का, ईस्ट क्योंकि दोस्तों इसमें जो है जैमेज नामक एंजाइम पाया जाता है। ये फ्रूट से पाया जाने वाला ग्लूकोज और फ्रुक्टोज को क्रिया करके उसको जो है अल्कोहल में बदल देता है। ठीक है, तो इसीलिए इसका यूज करते हैं। तो तैंतीस का सही आंसर होगा ए, ईस्ट। अगला क्वेश्चन है आणविक जीन अभियांत्रिकी में किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जीन अभियांत्रिकी में हम प्रयोग करते हैं तंबाकू प्लांट को। तो चौबीस का जो है सही आंसर होगा बी, तंबाकू। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पीसीआर से जांच होती है। तो पीसीआर से दोस्तों जनरली आरएनए वायरस के आरएनए को पहचाना जाता है तो पीसीआर टेस्ट जो यूज होती है दोस्तों एचआईवी को पहचानने में, तो 25 का जो है सही आंसर होगा ए, एचआईवी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों बीटी टॉक्सिन है, तो बीटी टॉक्सिन है दोस्तों बाह्य कोशिका क्रिस्टलीय प्रोटीन है दोस्तों। ये जो है दोस्तों जो नेमाटोडा है इसके जो मिड गट है उसमें जाकर अल्कलाइन मीडियम हो, अल्कलाइन मीडियम जब मिलता है दोस्तों तो ये प्रोटीन जो है एक्टिव हो जाता है और नेमाटोडा जो प्लांट को नुकसान पहुंचाता है उसके पेट में जो है छेद कर देता है, जिसके नेमाटोडा, जिसके कारण नेमाटोडा को मार दिया जाता है और प्लांट को जो है सुरक्षा मिलता है इससे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सुपर बग की खोज किसने की? तो सुपर बग की खोज दोस्तों रॉबर्ट हुक ने की थी। तो सत्ताईस को सही आंसर होगा इसका डी, रॉबर्ट हुक। अगला क्वेश्चन है कि कीटभक्षी पौधे कीटों को खाते हैं। तो कीटभक्षी पौधे है दोस्तों नाइट्रोजन के, नाइट्रोजन के लिए कीट, कीटाणु का जो है कीटाणु को खाते हैं। कीटभक्षी पौधे दोस्तों उसी मिट्टी में पाया जाता है जिस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है। तो नाइट्रोजन को पूर्ति करने के लिए जो है वो कीटों को जो है खाने लगता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो दोस्तों मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, CO2 ये सभी के सभी जो है ग्रीन हाउस गैस है, लेकिन नाइट्रोजन है दोस्तों ग्रीन, ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो उनतीस का सही आंसर होगा डी, नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों पारिस्थितिक तंत्र में आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो वो दोस्तों यूनिडायरेक्शन यानी एक दिशा में होता है ऊर्जा का प्रवाह। तो तीस का जो है सही आंसर होगा एक दिशीय। अगला क्वेश्चन कि बैक्टीरिया की खोज की, तो बैक्टीरिया को खोज दोस्तों एंटोन वॉन ल्यूवेनहुक ने की थी। तो इकतीस का सही आंसर होगा बी, ल्यूवेनहुक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा जंतु उभयलिंगी होता है? तो उभयलिंगी जंतु वो होता है दोस्तों जिसमें एक ही शरीर में जो है मेल पार्ट भी होता है और फीमेल पार्ट भी पाया जाता है एक ही शरीर में, तो उसको हम बोलते हैं उभयलिंगी। तो इसका एग्जाम्पल जोंक, केचुआ, फीताकृमि सभी उभयलिंगी है, लेकिन घरेलू मक्खड़ मक्खी जो है दोस्तों ये जो है यूनिसेक्सुअल होता है। तो इसका यहाँ पे इसका सही आंसर होगा डी, घरेलू मक्खी। अगला क्वेश्चन है कि गेंडा अभयारण्य किस राज्य में है? तो गेंडा अभयारण्य दोस्तों असम में है। तो इसका सही आंसर होगा ए, असम। अगला क्वेश्चन है कि बाह्य स्थानीय संरक्षण है, तो बाह्य स्थानीय संरक्षण है दोस्तों बीज बैंक है।
तो आप इनको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आवासीय क्षेत्र में रात्रि के समय ध्वनि का मान स्तर है। तो आवासीय क्षेत्र में रात्रि के समय जो दोस्तों ध्वनि का मान होता है वो होता है 45 यानी 45 डेसिबल। तो 35 का सही आंसर होगा सी होगा 45 डेसिबल। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।